गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब सकुशल होंगे। हिंदी की ऑनलाइन क्लास में अपना आज का टॉपिक रहेगा कक्कू। आपकी पाठ्य पुस्तक का अभ्यास नंबर वन अर्थात लेसन वन है। कक्कू बहुत ही अच्छी है, रामचंद्र शर्मा ने इसको लिखी है, ठीक है। तो इसमें लेखक देखो, कक्कू कोयल होती है, उस जिसका नाम तो कक्कू है, लेकिन वो दिन भर जैसे उसकी हरकतें होती है कि किस प्रकार से हम उसको चिढ़ा देते हैं तो वो कैसी हरकतें करती है। इस तरह उसको कभी सक्कू, कभी उसकी आवाज़ के कारण कि भक्कू, कभी कक्कू, मतलब इस तरह से उसके झक्कू, ये सब नाम दिए जाते हैं। अर्थात कहने का मतलब कि जब उसके पूरे दिन की दिनचर्या को देखकर एक तरह से ये कहा जा रहा है कि उसके जो दिनचर्या को देखकर कि ये इस तरह से रहती है, उसी के आधार पर उसको नाम दिए जा रहे हैं। नाम है उसका कक्कू, कि नाम तो उसका कक्कू है। कक्कू माने कोयल होता, कि कक्कू माने कोयल होता, कि कक्कू ठीक है, कक्कू का अर्थ क्या होता है? कोयल होता है। कि वैसे तो कोयल का, कोयल जो दिन भर कितनी मधुर आवाज़ निकालती है, सुरीली आवाज़ में बोलती है, लेकिन ये जो कक्कू है इसकी जैसे दिन भर जैसे ये रोता रहता है, इस वजह से हम इसको चिढ़ाने के लिए इसको क्या कहते हैं? सक्कू। कि नाम है इसका कक्कू, कि नाम तो इसका कक्कू, अर्थात कक्कू माने कोयल होता, अर्थात कक्कू का अर्थ होता है कोयल, ठीक है। लेकिन यह तो दिन भर रोता, कि ये दिन भर जैसे रोता रहता है, जिस तरह से आवाज़ का मधुर न निकालना, अपनी सुरीली आवाज़ में न बोलना, इसलिए हम इसे चिढ़ाते हैं कि जैसे इसकी आवाज़ दिन भर रोते जैसी होती है, कि दिन भर रोने जैसी होती है, तो हम इसे चिढ़ाते हैं, कहते इसको सक्कू, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? सक्कू। नाम है उसका कक्कू, कि नाम तो उसका कक्कू है, पर जब ये दिन भर रोने वाली आवाज़ में रहती है, अर्थात एक मधुर सुरीली आवाज़ नहीं निकालते, इसलिए हम इसको चिढ़ाने के लिए क्या कहते हैं? सक्कू। वैसे नाम है इसका कक्कू, कि वैसे नाम तो इसका कक्कू है, अर्थात कोयल है, बट जब ये उसकी जैसी मधुर आवाज़ न होने के कारण, अर्थात हम इसको चिढ़ाने के लिए क्या कहते हैं? सक्कू, ठीक है। आगे देखिए, कोयल माने मिश्री जैसी, कोयल की कोयल तो जिस प्रकार से कोयल की आवाज़ तो कैसी होती है? मिश्री की जैसी होती है, मधुर होती है।
मीठी जिसकी बोली, कि जिस प्रकार से कोयल की आवाज़ तो बहुत ही मिश्री जैसी मीठी बोली होती है। यह तो जाता भड़क करो जब इससे तनिक ठिठोली, कि ये तो बहुत तेज भड़क जाते हैं। कब? जब तनिक ठिठोली मजाक की, अगर इसके साथ थोड़ा भी तनिक थोड़ा हल्का भी मजाक कर लेते हैं तो ये तो बहुत तेज भड़क जाते हैं। इसलिए तो कभी कभी हम कहते इसको बक्कू, कि इस वजह से ही हम कभी इन की थोड़ा सा कहते ही भड़क जाना, तनिक टिठोली कि थोड़ी सी मजाक करते ही यह तो जाता भड़क कि भड़क जाते हैं। इसलिए तो हम कभी कभी इसको क्या कह देते हैं, बक्कू, की इस वजह से हम इसको बक्कू भी कह देते हैं। वैसे नाम है इसका कक्कू, कि नाम तो इसका कक्कू है, पर जब ये छोटी छोटी हल्की हल्की मजाक करने पर ही ये ज़ोर से भड़क जाते हैं, इसलिए तो हम इसको क्या कह देते हैं, बक्कू। इसके बाद देखिए, बक्कू वह जो गाना गाए बात बात में जो चिढ़ जाए, सॉरी कक्कू वह जो गाना गाए बात बात में जो चिढ़ जाए, कि कक्कू वह जो गाना गाए, कि कक्कू है जो कोयल की आवाज़ जैसा होता है वह तो गाना गाते हैं बात बात में जो चिढ़ जाए, और जो बात बात में चिढ़ जाते हैं, रहता मुँह जो सदा फुलाए, और जो हमेशा मुँह फुलाए रहते हैं, गाना जिसको जरा न आए, और जिसको जरा भी गाना न गाया गाना आए, कि जिसको गाना गाना बिल्कुल भी नहीं आए, कि कैसे गाना गाया जाता है वो उसको बिल्कुल भी नहीं आए, ऐसे झगड़ालू को अब से क्यों न कहे हम जक्कू, कि ऐसे झगड़ालू स्वभाव वाले को, कि ऐसे झगड़ालू को हम क्यों नहीं झक्कू कह सकते, अर्थात उसको हम झक्कू कह सकते हैं, उसको हम झक्कू क्यों नहीं कह सकते। नाम है उसका कक्कू, कि वैसे तो उसका नाम क्या है, जक्कू है, लेकिन सॉरी कक्कू है, पर उसको हम क्यों नहीं झक्कू कह सकते। रमेश चंद्र शर्मा के द्वारा रचित है ये कविता, ठीक है। और एक बार वापस हम रिपीट कर लेते हैं कि नाम है उसका कक्कू, कि नाम उसका क्या है, कक्कू है। कक्कू माने कोयल होता, कि वैसे हम जानते हैं कि कक्कू कोयल होती है, लेकिन यह जो दिन भर रोते रोने की आवाज़ होती रहती है, एक मधुर सुरीली आवाज़ नहीं आती है, इसलिए हम इसको चिढ़ाने के लिए सक्कू कहते हैं। क्या कहते हैं, शक्कू। नाम है उसका कक्कू, कि नाम तो उसका वैसे कक्कू है, लेकिन इस कारणों की वजह से हम उसको शक्कू कहते हैं। कोयल माने मिश्री जैसी। कोयल तो कैसी होती है? कोयल तो मानो मिश्री जैसी होती है, मधुर मीठी जिसकी बोली, कि जिसकी मीठी बोली होती है, मधुर आवाज़ होती है। यह तो जाता भड़क, करो जब इससे तनिक ठिठोली, तनिक हल्की ठिठोली होती मजाक, कि यह वो कोयल की आवाज़ तो बहुत ही मिश्री जैसी और मधुर होती है, लेकिन यह तो जाता भड़क का अर्थ होता है गुस्से में हो जाना, झगड़ा कर देना। यह तो जाता भड़की तो जोर से भड़क जाता है, जब इससे अगर हम तनिक भी मजाक कर लेते हैं तो एकदम से जोर से भड़क जाता है। इसीलिए तो कि इस कारण से कभी कभी हम इसको क्या कह देते हैं, भक्कू। नाम इसका कक्कू, कि नाम तो इसका कक्कू है, लेकिन इन हरकतों की वजह से कि कोयल की आवाज़ तो बहुत ही मधुर होती है, मिश्री जैसी मीठी होती है, और इससे अगर हम तनिक भी मजाक कर लें तो ये तो बहुत तेज़ भड़क जाते हैं। इस वजह से, इस कारण से कभी कभी हम इसको क्या कह देते हैं, भक्कू। ठीक है। इसके बाद देखिए, कक्कू वह जो गाना गाए, कि कक्कू तो वह है जो गाना गाते हैं मधुर आवाज़ में, बहुत ही अच्छे अच्छे गाना गाते हैं। बात बात में जो चिढ़ जाए, कि वो जो हर बात बात पे चिढ़े, अर्थात कक्कू तो वह है जो मधुर सुरीली आवाज़ में गाना गाए, ऐसे नहीं है कि बात बात में जो चिढ़ जाए, कि बात बात में चिढ़ जाए, अर्थात गुस्सा हो जाए, मुंह फुला ले, रहता मुंह जो सदा फुलाए, कि जो सदा अपना मुंह फुलाए रहे, गुस्सा करता रहे, चिड़ चिड़चिड़ापन रखे। गाना जिसको जरा न आए, और जिसको बिल्कुल भी जरा भी गाना गाना न आए, जरा भी गाना न गाए, कि जिसको गाना गाना ही न आए, ऐसे झगड़ालू को हम, कि ऐसे झगड़ालू को अर्थात ऐसे झगड़ने वाले को अब से, अब से हम क्यों न कहें हम झक्कू, कि अब से हम उसको क्यों न झक्कू कहें, अर्थात झक्कू का अर्थ उन्होंने यहाँ बताया झगड़ालू, कि ऐसे झगड़ालू को हम क्यों न झक्कू कहें, अर्थात हम उसको झक्कू कह सकते हैं कि जब उसका ऐसा स्वभाव है तो हम उसको क्यों न झक्कू कहें, हम उसको झक्कू कह सकते हैं। अर्थात नाम तो उसका कक्कू है, लेकिन उसको बिल्कुल भी तो गाना गाना न आए, सदा मुंह फुला के रहे, छोटी छोटी बात में चिढ़ जाए, अर्थात छोटी छोटी हर बात में चिढ़ जाए, और जो हर छोटी छोटी बात पे रूस के बैठ जाए, अर्थात अपने मुंह को फुला के बैठ जाए, और ऐसे झगड़ालू को, और जब ऐसा झगड़ालू है, छोटी छोटी अगर मजाक पे भड़कता हो, मुंह फुला के बैठता हो, बात बात पे चिढ़ता हो, है ना? तो क्यों न हम उसको क्या कह सकते हैं? झक्कू कह सकते हैं, अर्थात उसको हम झक्कू नाम दे सकते हैं। वैसे नाम तो है उसका क्या? कक्कू। लेकिन जब उसकी ऐसी हरकतों को देखकर, उसके ऐसे स्वभाव को देखकर कवि रमेश चंद्र शर्मा जी कह रहे हैं कि ऐसा सब देखकर हम उसको झक्कू भी कह सकते हैं, अर्थात उसका कक्कू नाम होते हुए भी हम उसको झक्कू बोल सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से अपना जो ये लेसन नंबर वन कक्कू हमने कंप्लीट किया। ठीक है, कि इसमें एक कक्कू शीर्षक देकर किस प्रकार से बताया है कि नाम कुछ भी हो लेकिन उसकी दिन भर की जो दिनचर्या होती है, अर्थात दिन भर में जो भी क्रिया करता है, उसका स्वभाव है, उसके अनुसार हम उसके ये नाम रख सकते हैं। कविता के माध्यम से कवि ने बताया। ठीक है, नेक्स्ट इसके प्रश्न उत्तर गृह कार्य जो भी है वो हम अगली वीडियो में करते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, thank you.